So hello guys, welcome back to my YouTube channel Shri Balaji Tech. So guys, जैसा कि कल तेईस अगस्त को शाम छह बज के तीन मिनट पे जो हमारा चंद्रयान है वो चंद्रमा की सतह पे सॉफ्ट लैंडिंग कर चुका है। और गाइस, चंद्रमा की सतह पे सॉफ्ट लैंडिंग करते ही उसके बाद जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि उसमें से एक रोवर निकलेगा और रोवर निकलने के बाद वो वहाँ चंद्रमा की सतह पे चलेगा और जब वो वहाँ पे सैर करेगा तो वहाँ की जानकारी देगा। लेकिन गाइस, जैसे कल आप लोगों ने देखा होगा, जैसे ही वहाँ पे लैंडिंग हुई उसके बाद सब सेलिब्रेशन करने लगे और जो रोवर है वो तुरंत वहां से ओपन नहीं हुआ, वो जो लैंडर था वो ओपन नहीं हुआ, वहां से उसमें से रोवर नहीं निकला। सो गाइस, वहां से उस समय रोवर नहीं निकला था और अब जो रोवर है वहां से निकल चुका है, जो लैंडर था उसमें से निकल चुका है और चंद्रमा की सतह पे वो वहां पे चल रहा है। और उसके बाद जो रोवर है उसने कुछ जानकारियां भेजी हैं और जो लैंडर वो भी कुछ जानकारियां वहां पे भेजा हुआ है। तो चलिए हम पूरा स्टेप बाय स्टेप बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं हूं ratanraj और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Shri Balaji Tech में। चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, कृपया इसको सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, जिससे आपको हमारी सारी वीडियो की लेटेस्ट अपडेट समय पर मिलती रहे। सो गाइस, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो हमारा चंद्रयान था, जैसे वहां पर लैंड हुआ उसके बाद जो रोवर था वो वहां पर क्यों नहीं निकला था, क्योंकि उसको तुरंत निकलना था लेकिन वहां पर वो नहीं निकला, ऐसा क्यों? सो गाइस, सबसे पहले हम आपको बता दें इसकी मेन वजह है जो जब हमारा लैंडर वहां पे लैंड कर रहा था तो उसमें काफी ज्यादा वहां देखिए आपको जैसे यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा काफी ज्यादा यहाँ प्रेशर भी रिलीज हो रहा था। तो प्रेशर रिलीज होने की वजह जैसे वहाँ लैंड हो रहा तो प्रेशर नीचे आ रहा है, जिसकी वजह से वहाँ काफी ज्यादा धूल वहाँ पे उड़ रहे थे, जिसमें जो लैंडर रोवर को तुरंत वहाँ पे नहीं निकाला। और जैसे वहाँ पे धूल वहाँ पे बैठ गए वैसे उसके बाद जो रोवर है उसको निकाल दिया गया है। सो गाइस, जब आप सोचेंगे कि वहाँ पे धूल तो वैसे भी उड़ सकती है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जैसे कि आपको पता होगा जो चंद्रमा है वहाँ पे इन्वायरमेंट नहीं है, तो वहाँ पे ऐसी कोई वायु नहीं बहती है, जैसे कोई वहाँ पे एयर नहीं चलता है, जिसकी वजह से वहाँ पे धूल उड़ेंगे। सो जैसे वहाँ पे पूरा धूल बैठ जाएगी तो आराम से रोवर वहाँ से निकलेगा, उसका रोवर पूरा जानकारी देगा। तो चलिए हम बात कर लेते हैं कि इसरो के द्वारा क्या जानकारी दी गई है रोवर के बारे में और लैंडर के बारे में। तो गाइस, जैसे हमारा रोवर वहाँ पे निकला, जैसे हमारा रोवर वहाँ चंद्रमा के सतह पे निकला, उसके बाद देखिए यहाँ कुछ इस प्रकार के जो टायर है उसके निशान पड़े हुए हैं, जो उसके व्हील है उसके निशान कुछ इस प्रकार से पड़े हुए हैं जिसमें ऐसा बनाया गया था। और गाइस, जिसमें कि देखिए आपको दिख रहा है इसरो लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, इसरो का सिंबल है, यहाँ पे जो इंडिया का प्रतीक चिन्ह है यहाँ पे दिखाई दे रहा है। सो गाइस, यहाँ पे जो हमारा रोवर है जैसे जैसे यहाँ पे चलेगा वैसे वैसे इसके जो व्हील है इसके निशान यहाँ पड़ते जाएंगे और ये बहुत आसानी से बहुत जल्दी यहाँ पे नहीं मिटने वाला है। जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया था जो वहाँ पे इन्वायरमेंट नहीं है, वहाँ कोई एयर नहीं है, जिसकी वजह से वहाँ पे कोई धूल वगैरह भी नहीं उड़ेंगे, तो यहाँ पे काफी दिनों तक रुका रहेगा। और गाइस, चलिए हम बात करते हैं उसके बाद जो इसरो है उसकी तरफ से ऑफिशियल यहाँ क्या अनाउंस किया गया है कि जो लैंडर है या जो रोवर है वो क्या यहाँ पे कर रहे हैं या वहाँ क्या जानकारी भेज रहे हैं। तो सो गाइस, जो यहाँ पे इसरो की तरफ से पहला ट्वीट आया है इसमें लिखा हुआ है Chandrayaan three mission, Chandrayaan three rover made in India, made for the moons, The Chandrayaan three rover ramp down from the lander and India took a walk on the moon. So guys यहाँ कहा गया है जो chandrayaan 3 है उसका जो रोवर है वो इंडिया के द्वारा बनाया गया था और चंद्रमा के लिए बनाया गया था। और उसके बाद जैसे कि यहाँ नीचे मेंशन किया गया है कि जो यहाँ पे रोवर है और यह कह सकते हैं इंडिया ने चांद पर सैर की, जो यहाँ पे रोवर है जिससे वहाँ पे सैर किया उसके लिए यहाँ मेंशन किया गया है कि इंडिया ने चांद पर सैर किया। और गाइस यहाँ देखिए एक दूसरा ट्वीट आया हुआ है इसरो की तरफ से, इसमें लिखा हुआ है Chandrayaan three mission all activities are on schedule, all system are normal. और उसके नीचे लिखा हुआ है lander module payloads I L S A Rambha and Chaste are turn on today, rover mobility operations have commenced, safe payload on the propulsion module was turn on Sunday. So guys यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कि जितनी भी एक्टिविटीज थी जो शेड्यूल की गई थी वो एकदम नॉर्मल है। और उसके बाद दिया गया है कि जो लैंडर मॉड्यूल है, पेलोड है, I L S A है, रंभा है एंड चास्टे है, इसी प्रकार से जो ये आज टर्न हो चुके हैं, जो ये तीनों पेलोड्स हैं ये आज टर्न हो चुके हैं, मतलब ये चालू हो गए हैं और ये सब बिल्कुल ही बहुत सही तरीके से काम कर रहे हैं। यहाँ पे जो सेफ पेलोड्स है प्रोपल्शन मॉड्यूल का, ये संडे को इसको चालू कर दिया जाएगा। सो गाइस चलिए हम आपको बताते हैं जो यहाँ पे I L S A है, रंभा है और चास्टे है, ये क्या है। सो गाइस जो यहाँ पे पहला रंभा पेलोड दिया हुआ है, ये चांद की सतह जो प्लाज्मा है, आयन है और इलेक्ट्रॉन्स है और उसका जो घनत्व है उसके बारे में यहाँ पे पता करेगा। और यहाँ पे समय के साथ में क्या बदलाव आता है, मतलब टाइम के साथ में क्या इन सब में बदलाव आता है, क्या इन सब में चेंजेस आते हैं, उसके बारे में यहाँ पे पता करेगा। और गाइस उसके बाद जो चास्टे है ये क्या होगा, जो यहाँ पे साउथ पोल है वहाँ जो टेम्परेचर उसके बारे में यहाँ पे जानकारी देगा चंद्रमा के लिए। और गाइस उसके बाद जो यहाँ पे I L S A payload है, ये जो चंद्रमा की सरफेस है या आप कह सकते हैं जो सतह है उस पर कंपन और क्या कहते हैं उसकी रूपरेखा को कैसे उसके बारे में यहाँ पे जानकारी देगा। और गाइस लास्ट में हम आपको एक बात और बता दें कि जो chandrayaan 3 मिशन है, जैसे कि आपको पता हो चौदह दिनों के लिए गया हुआ है। और ये चौदह दिनों के लिए इसलिए गया हुआ है क्योंकि यहाँ पे सूर्य की जो लाइट है लगातार चौदह दिनों तक, यहाँ पर धरती के हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पे लगभग चौदह दिनों तक लगातार सूर्य रहेगा, जिसकी वजह से यहाँ देखिए जो हमारा लैंडर है इसमें भी सोलर सिस्टम लगा हुआ है, दोनों तरफ लगा हुआ है, आगे और पीछे। और बिल्कुल इसी प्रकार जो हमारा रोवर है इसमें सोलर सिस्टम लगा हुआ है, जिसकी वजह से यहाँ पे ये चार्ज होगा, चार्ज होने के बाद ये वर्क करेगा, यहाँ से एनर्जी लेगा, उसके बाद ये वर्क करेगा। और जैसे चौदह दिन बीत जाएंगे उसके बाद वहाँ पे चौदह दिनों के लिए अंधेरा हो जाएगा। और उसके बाद जैसे कि चंद्रमा का तापमान होता है वो लगभग दो सौ अस्सी डिग्री माइनस में चला जाता है, जिसकी वजह से जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक वायरसेस हैं या इलेक्ट्रॉनिक जिसमें जो भी उपकरण यहाँ पे लगाए गए हैं वो यहाँ पे खराब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। इसीलिए इसको सिर्फ चौदह दिन के लिए भेजा गया है और ये चौदह दिन तक वर्क करेगा और उसमें ये चंद्रमा के सरफेस के अध्ययन करेगा, वहाँ टेम्परेचर के बारे में अध्ययन करेगा।
और वहाँ पे क्या कीमती वस्तुएं या मटेरियल या पदार्थ पाए जा सकते हैं, इसके बारे में अध्ययन करेगा। सो गाइज I hope आप सबको जानकारी काफी अच्छी लगी होगी। फ्रेंड्स, जानकारी आपको कैसी लगी हमें comment बॉक्स में जरूर बताइए और ऐसी अमेजिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए फ्रेंड्स, हम आपसे मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।